तो ये कई लोग का क्वेश्चन आ रहा था कि दी ऐसा क्या कुछ किया और कौन सा एक्सरसाइज किया कि जिससे आपका इतना जल्दी इतना सारा पेट कम हो गया। आप लोग देख सकते हैं, ये जब मैं मायके से आई थी तो इतना सारा मेरा पेट निकल गया था, वहाँ पे खूब भर भर के खाई थी और अभी आप लोग देख सकते हैं कितना कम हो गया। तो मैंने कौन कौन से एक्सरसाइजेस किए थे स्पेशली पेट के लिए कि इतना जल्दी मेरा पेट कम हो गया, वो मैंने शेयर किया है, वीडियो फुल देखिएगा। Okay,
Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप लोग अच्छे ही होंगे। और बताइए कैसे हैं आप लोग, क्या कुछ कर रहे हैं आप लोग, क्या कुछ आप लोगों के वेट में कुछ परिवर्तन हो रहा है कि नहीं? वेट चेक किया आप लोगों ने? क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया। अगर मेरे साथ आप लोग कर रहे थे तो फिर आप लोग का भी चौदह पंद्रह दिन तो हो ही गया है ना, पंद्रह सोलह दिन लगभग। अगर एक तारीख से कर रहे हैं तो सोलह पंद्रह सोलह सत्रह दिन हो गए। फिर गर्म पानी, ये तीसरा गिलास पानी है मेरा और सात बज रहा है। अभी एक दो गिलास और पी सकती हूँ आठ बजे तक। उसके बाद से फिर मैं आठ बजे के बाद पानी नहीं पीती क्योंकि gym जाना होता है तो बहुत ज़्यादा मतलब उस टाइम पे अगर पी के जाऊंगी तो वहाँ यूरिन पास करना होता है तो बड़ी मुश्किल होती है। फिर एक्सरसाइज करते समय वहाँ से बीच से उठ उठ के <laughs> जाना वॉशरूम तो अच्छा नहीं लगता, तो इसलिए मैं आठ बजे तक ही पानी पी लेती हूँ। अब चाहे एक लीटर हो या फिर डेढ़ लीटर, कभी कभार डेढ़ लीटर भी हो जाता है, बट ज़्यादातर एक लीटर ही हो पाता है क्योंकि ज़्यादा नहीं पीती हूँ कि वहाँ पे वॉशरूम लग, बहुत लगेगा इस वजह से। तो खाना मेरा मैं बना रही हूँ, दाल बन गया है मेरा और सब्जी मैं रख के आई हूँ, आटा वगैरह गूंद के मैंने रख दिया है। gym से आऊँगी तो सिर्फ रोटी बनाना होता है, बाकी और सारा काम हो गया है।
तो जी देखो, मैं आ गई हूँ gym में और वो बताऊंगी कि मैंने आ, क्या कुछ एक्सरसाइजेस किए थे। ज़्यादा मैंने यही सब एक्सरसाइज किया था इसलिए इतना जल्दी फ़र्क पड़ा। आप लोग देख सकते हैं लेटने पर मेरा पेट बिल्कुल भी पता नहीं चलता, एकदम फ्लैट हो जाता है, एकदम अंदर घुस जाता है। थोड़ा बहुत रह गया बेली फैट तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। और एकदम से बिल्कुल आ, हम माँ लोग का जो पेट होता है ना, बिल्कुल से फ्लैट कभी नहीं होता है, किसी का भी नहीं होता है, तो थोड़ा बहुत तो रहेगा जहाँ पे बच्चे होते हैं वो वाला एरिया थोड़ा सा रहता है। तो जो मैंने अभी एक्सरसाइज बताया उसको करना है, ये वाला, ये एक्सरसाइज आपको करना है, पच्चीस पच्चीस का चार सेट करना है।
और ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है, इससे बेली फैट ख़त्म होता है। और मैंने एक्सरसाइज में इसको शेयर भी किया था, बट बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आ रहा था कि कौन सा आपने एक्सरसाइज किया था स्पेशली पेट के लिए, सिर्फ पेट के लिए ही बताना, तो इसलिए मैं सिर्फ पेट के लिए ही बता रही हूँ कि कौन सा मैंने किया था। तो ये एक्सरसाइज था 25 करके आप 8-10 सेकंड का रेस्ट लेना, फिर करना, ठीक है। 25-25 का 4 सेट करना। उसके बाद से ये करने हैं क्रंचेस, इसको भी 25-25 का 4 करिएगा, ठीक है। मैं तो 100 एक बार में निकालती हूँ, अगर आप लोग 50-50 का 4 कर सकते हैं ना तो बहुत बेहतर होगा। वैसे जो लोग थोड़ा सा न्यू होंगे स्टार्ट करेंगे थोड़ा सा उनको प्रॉब्लम होगा, बट अगर आप कर सकते हैं ना तो 100 तो पॉसिबल नहीं होगा आई थिंक आपको, आप लोग को शायद कोई कोई कर भी ले तो बहुत अच्छी बात है, बट 50-50 का आप 4 सेट निकाल लीजिएगा, ठीक है। और आप ये एक्सरसाइज आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस पे लेट के कर रही हूँ, मेरे घर पे तो नहीं है, क्योंकि घर पे आप लोग मतलब कर रहे हो सब कुछ, तो कोई नहीं, आप लोग मैट पे कर सकते हो, ठीक है। और ये एक्सरसाइज मेरे हाथ में तो फ़िलहाल बॉल है, आप लोग कुछ मतलब ले सकते हो, जैसे बॉटल वगैरह मैंने बताया है। बहुत सारे लोगों ने तो डंबल भी ख़रीदा है, तो वो डंबल लेकर के उठ सकते हो। मतलब अगर हाथ में कुछ थोड़ा सा वज़न रहता है ना तो उठने में आसानी होती है, आपको पता है। तो इस तरह से उठना है, आप लोग मैट पर इस तरह से उठ सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा जब होगा तभी एक्सरसाइज हो सकता है। ये तो gym में है तो यहाँ पे लेट लेते हैं हम लोग और इस पे कर लेते हैं, थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है, क्योंकि पैर देखिए आगे फंसा हुआ है ना तो उठने में थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है, बट मैं ऐसे भी उठ जाती हूँ, ठीक है। तो अगर ये सपोर्ट मिलता है ना तो ज़्यादा कर मिलता है। मैं इसका 100 करती हूँ, मतलब एक बार में मैं 30-40 ऐसे निकालती हूँ, 50 निकालती हूँ, 30-40 निकालती हूँ। बट आप लोग <clears throat> भी मतलब ऐसे अगर आप मैट पे करेंगे ना तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा, तो आप लोग 20-20 का निकालना 4 सेट, ठीक है, 4 से 5 सेट कर लेना 20-20 का। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। ऐसे आप लोग उठ के करना ना, देखना कितना आपके पेट पर मतलब आ, लगता है कि हाँ कुछ हो रहा है, कुछ मतलब जब एक्सरसाइज करने से पूरा फ़र्क दिखता है, मतलब दर्द होने लगता है पेट में, तो यानी कि जो हम एक्सरसाइज कर रहे हैं फ़र्क मतलब वहीं पर पता चल रहा है, तो वो वर्क करेगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज है ये, और ये साइड का जो लेवेंडर एक्सरसाइज होता है, ये साइड का इससे जो फैट है वो ख़त्म होता है। मेरा साइड और आगे का दोनों फैट ख़त्म हुआ, आप लोग देखे होंगे वीडियो में। अभी है थोड़ा बट बहुत ख़त्म हो गया, क्योंकि मैं मम्मी के वहाँ से आई थी तो काफ़ी था। तो इसको भी 30-30 का करिएगा, 4 सेट कर लीजिएगा, ठीक है।
और जिससे भी तीस नहीं होता वो पच्चीस पच्चीस का चार सेट करेंगे, बट करना ज़रूर। उसके बाद से नेक्स्ट एक्सरसाइज है, इस तरह से लेट जाएंगे, दीवार के सहारे अपने पैर को ऐसे कर लेंगे, हाथ में डंबल या फिर बॉटल, पानी भरा बॉटल आप एक लीटर दो लीटर, दो लीटर का नहीं लीजिएगा, एक लीटर डेढ़ लीटर जो आता है वो ले लीजिएगा, सही रहेगा। और उसके बाद से इतना उठना है, घुटने तक आना है, पूरा उठ के बैठना नहीं है, घुटने तक आना। देखिए पूरा फ़र्क जा रहा है ना, लोअर बेली फैट पे पड़ रहा पड़ रहा है, सॉरी या मैं बोल रही हूँ अविनाश से कि फ़ैन बंद कर दो, क्योंकि जस्ट मेरे बगल में ही फ़ैन चल रहा था। फ़ैन के नीचे करो तो बिल्कुल पसीना नहीं आता है, और मैं चाहती हूँ कि जो भी मैं वर्कआउट कर रही हूँ मैं पसीने से बिल्कुल लथपथ हो जाऊँ, तो मैं फ़ैन के नीचे एक्सरसाइज नहीं करती हूँ। <clears throat> तो वहाँ पे एक लड़का है अविनाश, मतलब gym का ही है, तो उससे मैंने बोला बंद कर दो। तो ये आ, इसका आप लोग पच्चीस पच्चीस का चार सेट करिएगा, ठीक है। अगर जिनको भी अपना बेली फैट ख़त्म करना है, जिनको भी अपना पेट ख़त्म करना ना, ये सब जो भी मैंने एक्सरसाइजेस बताए हैं ना, चार पांच एक्सरसाइज मैंने शेयर किया है, इसको आप लोग कंटिन्यू करिए, डेली अपने एक्सरसाइज में इसको शामिल करिए, ठीक है। डेली इसको करिए, फिर देखिएगा कमाल, नहीं मतलब बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। आप खुद बोलने आओगे कि हाँ दी इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिला मुझे। और प्लस मैंने क्या किया है स्पेशली, जो मैं एक लीटर गर्म पानी पीती हूँ ना, वो मैं पेट के लिए ही पीती हूँ, ठीक है। उससे बेली फैट ख़त्म होता है, पेट की चर्बी बर्न होती है। उसके बाद से ये वाला एक्सरसाइज जो है ना, इसको साइड साइड में अपने उसको टच करना है पैर को, तो इसका भी तीस तीस का चार सेट कर लीजिएगा, नहीं तीस तो पच्चीस, हंड्रेड परसेंट करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद से देखिए मैंने रिपीट किया था तो वो थोड़ा सा सूट कर लिया है मैंने। आ, रिपीट करना है आपको, जैसे चार सेट करना है ना तो वही चार सेट मैं कर रही तो वही है, ठीक है। ये एक्सरसाइजेस आप करो, हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। वही एक्सरसाइज मैंने किए हैं स्पेशली। घर आ गई, घर आने के बाद मैं अपना यहाँ पे बना रही हूँ चावल, ओट्स का चावल। ओट्स लिया, ये मैं माइक्रोवेव में बनाऊँगी तो इसलिए इस वाले बर्तन में मैं बना रही। आप लोग पैन में भी ले सकते हैं, डायरेक्ट ऐसे ओट्स डाल के थोड़ा सा पानी डाल के आप उस पर पका लीजिएगा गैस पे। मैं तो यहाँ पे चार मिनट के लिए डाल देती हूँ माइक्रोवेव में, तो हो जाता है। इसको बना करके मैं जाऊंगी नहाने। मुझे लगी थी बहुत तेज़ की भूख, तो मैं सोची कि तब तक ये बना रहेगा और बना के इसी माइक्रोवेव में मैं छोड़ दूँगी तो बना रहेगा, मैं फटाक से नहा के आ करके मैं खा लूँगी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ, देखिए बन गया है, थोड़ा सा गीला हो गया बट कोई नहीं, थोड़ा सा अभी ठंडा होगा तो वो बहुत ठीक हो जाता है। तो नहा धो के आ गई हूँ मैं यहाँ पे, और कपड़े मैंने धुले थे बच्चों के, तो सूखे हुए थे, मैंने उसको रखा नहीं था अभी ड्रॉ में, तो बस वही फोल्ड करके मैं रख रही हूँ।
एक सिस्टर हैं, उनका नाम है रिंकू, उनका कहना है कि बत्तीस बार मतलब वो उनका कहना है स्पेशली कि कहीं जैसे हमें फैमिली के साथ जाना है, किसी के घर जाना है खाने पीने के लिए, तो वहाँ पे बत्तीस बार नहीं होता है। <clears throat> तो उस चीज़ को कैसे हम करें, मतलब पेशेंस नहीं होता है कि हम वहाँ पे बत्तीस बार कर पाए, नहीं हो पाता है, उस चीज़ को बताएं। तो देखो जब हम कुछ कर रहे होते हैं ना तो बहुत मतलब त्याग करना पड़ता है बहुत सारी चीज़ें। मैं अपना बताऊँ तो मैं जब weight loss की जर्नी में थी, मतलब पहले जब मैं बहुत मोटी थी तो मैंने क्या कुछ किया है, मैं पार्टी, इतनी पार्टियां पड़ती थी, इतना कुछ होता, मैं बहुत अवॉइड करती थी, मैं जाती ही नहीं थी। तो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, ठीक है। आप थोड़ा सा अवॉइड किया करिए जाने के लिए। मैं आपको बताऊं, मेरे घर पे मेरे बच्चों का बर्थडे पड़ता था ना, तो मैं उसमें जो भी केक वगैरह होता था, खाना जो होता था, मैं वो सब नहीं खाती थी, मैं अपना डाइट वाला ही खाती थी। तो बिना त्याग के कुछ नहीं मिलता है, आप थोड़ा सा अवॉइड करो। I know कि मतलब आप कहीं जाओगे तो सभी लोग एक साथ खा के मतलब मतलब फटाफट से उठ जाएंगे, बट आप नहीं उठ पाओगे अगर बत्तीस बार कर रहे हो, और वहाँ पे होगा भी नहीं। आप मतलब यही होगा ना फील कि क्या सोच रहे हैं लोग, क्या सोचेंगे लोग, मैं इतने देर तक खा रही, मैं कैसे खा रही है ना। तो ये चीज़ तो आपको घर ही पे हो सकता है, बाहर नहीं हो सकता। तो वो आपका खुद का मतलब है कि आप खुद उस चीज़ को आ, कैसे मैनेज करोगे, ठीक है। आप थोड़ा सा अवॉइड करो बाहर जाना, और कभी कभार अगर हो भी जाता है तो आप नॉर्मल खा लिया करो, कोई बात नहीं। घर पे आके फिर से आप अपना कंटिन्यू रखो बत्तीस बार को ही, ठीक है। यही ऑप्शन है और कोई सोल्यूशन नहीं है। यहाँ पे बेटी के बुक्स वगैरह है, अभी कवरिंग नहीं किया था मैंने, तो मैं धीरे धीरे उसको कर रही हूँ। और क्योंकि मैं में थी और ये यहाँ आ गई थी, बुक बहुत पहले ही ले लिया गया था तो हुआ नहीं था, तो अभी मैं धीरे धीरे कर रही। तो चलो चलो हो गया, ये खीरा खा लो, ये लो। नहीं यही है क्या? हेलो, तो मैं लेके आ गई हूँ अपना खाना, और आलू का चोखा है ये, खीरा सैलेड में और दाल और ओट्स लिया है। ये है आज का मेरा लंच। और ब्रेकफास्ट में मैंने एक एप्पल लिया था। मुझे सबसे अच्छा खाना यही लगता है, ओट्स दाल सब्जी सबसे अच्छा। मुझे रेगुलर मिले, रोज़ मिले, दोनों टाइम मिले, मैं दोनों टाइम भरपेट खाऊंगी, इतना अच्छा लगता है मुझे। मतलब रोटी और चावल खाने की मुझे फिर होता ही नहीं मन की मतलब वो खाऊं मैं। इसको खा के मैं एकदम बिल्कुल संतुष्ट हो जाती हूँ, ऐसा लगता है कि हाँ मैंने भरपेट खाना खा लिया। <laughs> सच में ओट्स के साथ दाल और सब्जी मिलाकर के ऐसे खाना सैलेड से मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।
और ये I think best diet भी है, क्योंकि आप सभी लोग बोलते हो कि बहुत अच्छा ये है। इस तरह से डाइट कोई बताया नहीं है कि मतलब ओट्स के साथ और ओट्स का चावल बना करके आप दाल चा दाल सब्ज़ी चावल से खा सकते हो। ये मेरा अपना खुद का तरीका है।
बैठ जाओ बैठ जाओ।
<laughs> मैंने उसको मतलब खुद वो किया कि हाँ कैसे आ, खा सकते हैं ओट्स को और भी तरीके से।
बैठो।
तो बस इस तरीके से मैं बना करके खाती हूँ और आप सभी को भी बहुत पसंद आया था ये तरीका।
हेलो। तो शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच और मैं बनाई हूँ इस टाइम सेवई। तो घर वालों का सेवई मैं चीनी डाल के बनाई हूँ और मतलब ये थोड़ा पक गया था तो मैंने अपने लिए निकाल लिया है और उसमें मैंने गुड़ डाल दिया है। गुड़ डाल के गुड़ का मीठा फिर मैं इसको मैं खाऊँगी। थोड़ा सा लिया है, तीन चम्मच होगा करीब। अच्छा लग रहा है। इसको खा के मैं जाऊँगी पार्क बच्चों को लेकर, वहाँ पे करूँगी वॉकिंग। उसके बाद से फिर आऊँगी, वहाँ से आने के बाद थोड़ा सा भूख लगता है तो फिर वही चने वगैरह लैया वगैरह मैं खाती हूँ। तो वही लास्ट मेरा होगा डिनर। क्या हुआ?
गर्म पानी का भी बहुत फ़र्क पड़ता है, बहुत फ़र्क पड़ता है और ख़ास करके पेट पर बहुत फ़र्क पड़ता है। मेरे तो मतलब बहुत फ़र्क पड़ता है। मैं गर्म पानी जब पीती हूँ ना, ये बहुत पहले से मैं ऐसा कर रही हूँ। मैं गर्म पानी पीती थी तो मेरा पेट बहुत जल्दी कम हो जाता था। हालांकि हर किसी से होता नहीं है गर्मी में गर्म पानी पीना, बट मॉर्निंग में हो जाता है क्योंकि मॉर्निंग में उतना गर्मी नहीं रहता है तो आराम से मैं पी लेती हूँ।
पानी दो लीटर मैंने पी लिया, अब एक लीटर बाकी है, दस बजे तक कंप्लीट कर लेंगे। अभी तो जाऊँ थोड़ा सा मेहमान नवाजी कर लूँ पहले। हस्बैंड आए थे, बोले कह रहे हैं कि चाय बना लो एक कप उनके लिए भी, जैसे इन लोग का ही मैं बनाई हूँ सिर्फ तीन कप। तो चलो एक कप दूध और डाल दूँ, उसमें पक जाएगा। मेरे भांजे हैं वो आ रहे हैं। चलो मिलते हैं फिर थोड़ी देर में आपसे।
अरे हम लोग पार्क और पौने छः हो रहा है और काफ़ी उजाला है, अभी धूप है। लगभग सात बजे तक घर आते हैं हम लोग। जाऊंगी वहाँ पे वॉकिंग करूँगी, दिखाऊंगी आप लोग को। ओके, तो देखिए यहाँ पे आ गए हम पार्क के अंदर और यहाँ देखिए पेड़ के नीचे ऐसे सूट करती हूँ ना, इतना अच्छा लगता है, ऊपर हरा हरा सा दिखता है। <laughs> तो यहाँ पे मैं कर लूँगी वॉकिंग और तीन साढ़े तीन किलोमीटर करीब मैं कर लेती हूँ और इतना ही टाइम मिल पाता है। उसके बाद से बाबू इतना रोने लगता है कि मतलब उसको मैं चाहिए तो चाहिए। <laughs> तो चलिए वीडियो कहीं पे एंड कर देते हैं। वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करिएगा मेरे मोटिवेशन के लिए। <laughs> प्यार भरा कमेंट आपका बहुत मतलब मेरे लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो okay, tata, bye bye, take care, मिलते हैं फिर।